दोस्तों, दिवाली हिंदू धर्म का एक बहुत ही बड़ा त्योहार है। दिवाली के समय देश रोशनी से जगमगा होता है। कहते हैं इस दिन दिए जलाकर भगवान राम की अयोध्या वापसी का जश्न मनाया गया था। और दिवाली पर भारत में पटाखे छोड़े जाते हैं, यहाँ तक कि मिठाइयाँ बांटी जाती हैं और प्यार बांटा जाता है। कहा जाता है यह पूरी तरह से हर्षोल्लास का खास त्योहार है। इस दिन धन की देवी माँ लक्ष्मी और साथ ही गणेश भगवान और खास तौर पर कुबेर देव की भी पूजा की जाती है। वैसे तो दिवाली दुनिया के लगभग सारे देशों में मनाई जाती है, लेकिन इस खास देश यानी कि हमारे भारत में, जहाँ दिवाली कुछ अलग ही ढंग से मनाई जाती है। जी हाँ, अब आपको बताते हैं किस तरह से। दोस्तों, हम भारत के पड़ोसी देश नेपाल की बात कर रहे हैं। वैसे तो दिवाली दुनिया के लगभग सारे देशों में मनाई जाती है, लेकिन इस देश यानी कि भारत के पड़ोसी देश नेपाल में अलग ही ढंग से मनाई जाती है यह खास दिवाली। दोस्तों, नेपाल में दिवाली मनाई तो जाती है, लेकिन यहाँ लक्ष्मी गणेश की नहीं बल्कि कुत्तों की पूजा की जाती है। जी हाँ दोस्तों, नेपाल में दिवाली को तिहार कहा जाता है। यह बिल्कुल वैसा ही मनाया जाता है जैसे भारत में दिवाली मनाई जाती है। नेपाल में लोग इस दिन दिए जलाते हैं, नए कपड़े पहनते हैं और खुशियां बांटते हैं। लेकिन इसके अगले ही दिन एक और दिवाली मनाई जाती है। इस दिवाली को कुकर तिहार कहा जाता है। कुकर तिहार पर कुत्तों की पूजा की जाती है। जी हाँ, ये एक अलग ही दिवाली के अगले दिन एकदम से कुकर तिहार मनाया जाता है। खास बात यह है कि यह दिवाली यही खत्म नहीं होती, बल्कि पांच दिन चलती है। इस दौरान लोग अलग-अलग जानवर जैसे गाय, कुत्ते, कौवे इत्यादि की पूजा करते हैं। कुकर तिहार पर कुत्तों को सम्मानित किया जाता है और उनकी पूजा की जाती है। फूलों की माला पहनाई जाती है और तिलक भी लगाया जाता है। इसके अलावा कुत्तों के लिए खास व्यंजन भी तैयार किए जाते हैं। कुत्तों को दही का सेवन कराया जाता है, अंडे और दूध खाने के लिए दिए जाते हैं। लोग ऐसा इसीलिए करते हैं क्योंकि उनकी कामना होती है कि कुत्ते हमेशा उनके साथ बने रहे। दोस्तों, कुकर तिहार में विश्वास करने वाले लोग कुत्ते को यम देवता का संदेशवाहक मानते हैं। नेपाली लोग ऐसा भी मानते हैं कि कुत्ते मरने के बाद भी अपने मालिक की रक्षा करते हैं। इन्हीं कारणों की वजह से नेपाल में कुत्तों की पूजा की जाती है। दुनिया भर में जानवरों के खिलाफ हो रही क्रूरता के खिलाफ नेपाल का यह त्योहार एक खास संदेश देता है। इस दिवाली आप भी जानवरों के प्रति प्रेम भाव रखने का संकल्प लें। आप भी अपनी दिवाली शुभ तरह से मनाएं और साथ ही एक ही दिन दिवाली ना मनाएं, हर रोज प्यार बांटे और हर रोज को यानी कि हर दिन को ही दिवाली बनाएं। धन्यवाद।